तो पार्ट नाइन की शुरुआत में अगले दिन लुमिया को होश आ जाता है। उसका फीवर भी उतर चुका था और उसके मॉम एंड डैड डिस्चार्ज की तैयारी कर रहे थे। पर लुमिया तो हान का वेट कर रही थी। मॉम आकर उसे रेडी होने के लिए कहती है। तो लुमिया पूछती है, हान कहाँ गया? मॉम कहती है, वो अपनी पढ़ाई में बिज़ी है, इसलिए वो नहीं आया। इस पर लुमिया कहती कि मुझे याद है कि वो मुझे कैरी करके ले आया था। मॉम बताती कि शायद तुमने ये सपना देखा था, क्योंकि तुम्हें यहाँ पर तो सीचन लेकर आया था, इसलिए याद से उसे तुम थैंक यू कह देना। इधर सीचन गो गो के साथ बास्केटबॉल प्रैक्टिस कर रहा था, जिस दौरान वो तो बड़ा ही खुश लग रहा था। पूछने पर बताता है कि कल उसने लुमिया की हेल्प किया, उसे बारिश में कैरी करके हॉस्पिटल लेकर गया था। वो अब शायद मुझसे इम्प्रेस हो गई होगी। गो गो पूछता है कि क्या उसने तुम्हें कुछ कहा, थैंक यू या फिर और कुछ? सीचन कहता नहीं, उसे तब होश नहीं आया था। कुछ देर में उसके मॉम एंड डैड आ गए थे, इसलिए मैं चला गया था। जो सुन गो गो कहता है कि हो सकता है कि उसे पता ही ना हो कि तूने उसे हॉस्पिटल पहुंचाया था। जो सुन सीचन तो सोच में होता है, लेकिन तभी उसे लुमिया मैसेज करके थैंक यू कहती है। सुन सीचन तो बड़ा ही खुश होता है। जिसके बाद लुमिया उससे हान के बारे में पूछती है कि क्या कल उसके साथ हान भी आया था, जिससे सीचन याद करता है कि हान का आर्टिफिशियल लेग थोड़ा सा खराब हो गया था, लेकिन फिर भी वो थोड़ा सा लड़खड़ाते हुए ही सही पर हॉस्पिटल आया था। उसे लुमिया की बहुत ज्यादा फिक्र हो रही थी। तो सीचन उसे वार्ड में जाकर चेक करने के लिए कहता है, पर हान नहीं जाता और वो हॉस्पिटल आया था ये बात किसी और को बताने से मना करता है, स्पेशली लुमिया को। कमिंग बैक टू प्रेजेंट, सीचन झूठ तो नहीं बोलना चाहता था, पर क्योंकि हान ने उसे कहा था इसीलिए वो लुमिया को बता देता है कि हान नहीं आया था। इधर लुमिया का डिस्चार्ज फॉर्मेलिटीज पूरा हो गया था, इसलिए वो मॉम एंड डैड के साथ घर वापस आ जाती है। इधर सीचन को झूठ बोल के बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। इधर लुमिया घर पे हान से मिलने आती है तो हान उसे अभी रेस्ट करने के लिए कहता है। लुमिया कहती है तुमने सुबह से मेरे मैसेज का रिप्लाई क्यों नहीं किया, क्या तुम मुझे अवॉइड कर रहे हो? हान कहता है मैंने मैसेज देखा नहीं था। तो लुमिया उससे पूछती है कि कल तुम मुझे हॉस्पिटल लेकर आए थे ना? हान कहता है नहीं, सीचन लेकर गया था। लुमिया कहती नहीं, मुझे साफ याद है कि तुम मुझे घर से लेकर गए थे। हान कहता है तुमने फीवर की वजह से सपना देखा होगा। लुमिया कहती है कि मुझे समझ आता है कि क्या सपना था और क्या सच था, लेकिन तुम मुझे अवॉइड क्यों कर रहे हो? हान कहता है मैं बस अपनी पढ़ाई में बिजी था और मैं तुम्हें हॉस्पिटल लेकर नहीं गया था, यही सच है। लुमिया पूछती है कि क्या कोई बात है जिसे लेकर तुम परेशान हो, तुम मुझे बता सकते हो? पर हान चुपचाप रहता है। जो देख लुमिया कहती है कि अगर तुम ऐसे ही बिहेव करते रहे तो मैं तुमसे कभी भी बात नहीं करूंगी। इस पर भी हान कुछ नहीं कहता तो वो चली जाती है। घर पे वो टीवी के सामने काफी अपसेट होकर बैठी हुई थी, तो उसे देख डैड उससे बात करने आते हैं। तो वो डैड से कहती है कि आखिर ये हान को क्या हो गया, वो मुझसे ठीक से बात नहीं कर रहा, पता नहीं किस बात के लिए वो परेशान होगा। अगर कोई प्रॉब्लम है तो मुझे बताना चाहिए था, मैं उसके प्रॉब्लम को सॉल्व कर देती। डैड को तो पता ही था कि हान किस लिए अपसेट है, इसीलिए वो लुमिया को समझाते हैं कि जिस तरह कुछ बातें होती हैं जो हम दूसरों से शेयर नहीं कर पाते, शायद वैसे ही कुछ बात होगी, हान को थोड़ा टाइम दो, ठीक हो जाएगा। लुमिया कहती है पर मुझे तो बताना चाहिए था। तो डैड कहते हैं कि शायद वो नहीं चाहता था कि तुम उसकी फिक्र करो, इसीलिए उसने तुम्हें नहीं बताया, इसलिए चिंता मत करो, कुछ दिनों में सब कुछ ठीक हो जाएगा। तो लुमिया उसे कुछ दिन तक डिस्टर्ब नहीं करती। विंटर ब्रेक के बाद जब स्कूल दोबारा से खुलता है तो लुमिया सुबह हान को बुलाने के लिए उसके घर जाती है ताकि वो लोग साथ में स्कूल जा सके। पर हान के डैड से उसे पता चलता है कि हान तो सुबह सुबह ही निकल गया था स्कूल के लिए। इधर हम हान को देखते हैं जो कि दौड़ने की कोशिश कर रहा था, लेकिन बहुत कोशिश करने के बाद भी वो दौड़ नहीं पा रहा था, इसलिए वो अपने आप से बहुत ही डिसअपॉइंटेड होता है और अपने डिसेबिलिटी पर उससे बहुत ज्यादा गुस्सा भी आ रहा था। इधर लुमिया भी सैड होकर स्कूल के लिए निकलती है। इधर क्लास में सीचन आकर बताता है कि उसने पूरा विंटर वेकेशन बास्केटबॉल प्रैक्टिस किया है, इसलिए इस बार तो स्कूल टीम में उसका सिलेक्शन हो ही जाएगा।
जिसके लिए शाओची उसे गुड लक विश करती है।
है।
सीचन को तो बिलीव ही नहीं होता कि शाओची ने उसे गुड लक विश किया, इसीलिए वो उसके बाल खींचता है।
किया। है।
इससे शाओची तो उस पर चिल्लाने लग जाती है। सीचन कहता है कि अचानक तुमने मुझे गुड लक कैसे विश किया? तो शाओची कहती है कि तुम इतने टाइम से जो प्रैक्टिस कर रहे हो, इसीलिए बस मैंने गुड लक विश किया। तभी लूमिया भी क्लास में पहुँच जाती है।
है।
उसका मूड ऑफ़ देकर उससे पूछते हैं कि क्या बात है।
है।
सीचन तो गेस कर लेता है कि क्या तुम हान की वजह से अपसेट हो। लूमिया पूछती है तुम्हें कैसे पता? तो सीचन थोड़ा नर्वसली कहता है कि मुझे नहीं पता, मैंने तो ऐसे ही कह दिया। तभी टीचर आते हैं और आगे वो सभी कौन सी स्ट्रीम लेकर पढ़ाई करना चाहते हैं उस बारे में अच्छे से सोचकर डिसाइड करने के लिए कहते हैं। पर अपनी लूमिया तो हान के बारे में सोचने में बिज़ी थी। जैसे ही छुट्टी होती है वो भागकर हान की क्लास में आती है और उसके साथ में ही घर आने लगती है।
है।
हान उससे कुछ भी नहीं कह रहा होता है। तो लूमिया उससे पूछती है कि आखिर क्या बात है, तुम मुझसे बात क्यों नहीं कर रहे? तुम इतने दिनों से मुझे अवॉइड भी कर रहे हो, सुबह स्कूल साथ में आने के लिए भी नहीं रुके।
तुम
हान कहता है मैं अपने नेशनल ओलंपियाड की तैयारी में बिज़ी हूँ। तो लूमिया कहती है फिर मैं भी कल से जल्दी उठकर तुम्हारे साथ स्कूल आऊँगी। हान कहता है हमें हमेशा साथ में आने की क्या जरूरत है? लूमिया कहती है कि क्योंकि हम बचपन से साथ में हैं, इसीलिए स्कूल आने से पहले और स्कूल की छुट्टी के बाद तुम्हें मेरे लिए रुकना पड़ेगा। हान बिना कोई जवाब दिए आगे जाने लगता है। तो लूमिया उसे कहती है कि उसे कौन सी स्ट्रीम चूज़ करनी चाहिए, आर्ट्स या फिर साइंस।
है।
हान कहता है तुम्हें ये सब मुझे नहीं पूछना चाहिए। लूमिया कहती है कि पर तुम हमेशा मेरे लिए सही चूज़ करते हो, तो इस बार भी तुम मेरी हेल्प कर दो। इस पे हान कहता है कि तुम्हें अपना रास्ता खुद ही चुनना चाहिए। ये कहकर वो फिर जाने लगता है। तो लूमिया उसे रोककर पूछती है कि आखिर क्या बात है, तुम तो हमेशा मेरी मदद करते थे ना, आखिर किस बात को लेकर तुम परेशान हो? डैड ने कहा था कि कुछ दिनों में सब कुछ ठीक हो जाएगा, पर अब तो बहुत दिन हो गया, तुम्हारा मूड अभी भी ठीक नहीं है। इस पे हान कहता है कि तो क्या मैं अपनी सिचुएशन एक्सेप्ट कर लूँ, क्या मुझे बाकी सबकी तरह ऑप्शन नहीं मिलेंगे? मैं भी आखिर सबकी तरह इंसान हूँ, तो फिर क्यों बाकी सबके पास ऑप्शन होता है पर मेरे पास नहीं है? ये कहकर वो चला जाता है, पर लूमिया को समझ नहीं आता कि आखिर उसने ये सब क्यों और क्या कहा। घर आकर मॉम डैड उसके मार्क्स वगैरह चेक करके सोचने लग जाते हैं कि उसे क्या लेना चाहिए। सारे आर्ट्स वाले सब्जेक्ट में लूमिया के मार्क्स काफी अच्छे थे, वहीं साइंस और मैथ में थोड़ा सा कम था, इसलिए डैड तो उसे आर्ट्स लेने के लिए कहते हैं, पर मॉम तो साइंस लेने के लिए कहती है, क्योंकि हर पेरेंट्स की तरह उनका भी यही मानना था कि साइंस लेकर पढ़ने से अच्छी जॉब मिलेगी। इस बात को लेकर मॉम एंड डैड में बहस शुरू हो जाती है। अगले दिन स्कूल की लाइब्रेरी में सभी लोग बैठे हुए थे। शाओची का क्लियर था कि वो साइंस लेके मेडिकल में जाएगी, वहीं गो गो और सीजन को तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो लोग तो नेशनल बास्केटबॉल प्लेयर बनना चाहते हैं। बच्ची अपनी शाओची जिसे हर सब्जेक्ट में सिक्सटी और सेवेंटी के बीच ही नंबर मिला है, इसलिए वो थोड़ी ज्यादा ही कंफ्यूज थी। तभी सामने से हान उन्हें देखता है, लेकिन वो अपना मुँह फेर लेता है। पर सीचन ने उसे देख लिया था। शुए उससे पूछता है कि आखिर क्या बात है, क्या तुम दोनों में कुछ हुआ? पर हान वहाँ से एक बुक लेकर चला जाता है। इधर घर पे लूमिया की मॉम भी काफी दिनों से नोटिस कर रही थी लूमिया अपने रूम में अकेली रहती है, वो हान से भी नहीं मिलने जाती, ना ही हान उनके घर कुछ दिनों से आया है। वो दोनों साथ में पढ़ाई भी नहीं करते, इसीलिए मॉम हान से बात करने जाने लगती है। तो डैड उन्हें रोककर सब कुछ बताते हैं, ये सब हान के एक्सीडेंट की वजह से है। लूमिया की अचानक से तबीयत खराब हो गई थी ना, तब हान अपने पैर की डिसेबिलिटी की वजह से उसे हॉस्पिटल नहीं ला सका था, जिस वजह से वो अपनी कंडीशन को लेकर बहुत फ्रस्ट्रेटेड है और अपने आप को ब्लेम कर रहा है कि अगर सही टाइम पर सीचन वहाँ पर नहीं आता तो वो लोग लूमिया को हॉस्पिटल नहीं पहुँचा पाते। इसीलिए कार एक्सीडेंट की बात फिर से उसे याद आई, पर उसकी तो कोई गलती नहीं है ना, मेरी ही वजह से उसकी ये हालत हुई है। तो डैड गार्बेज फेंकने के बाद हान से बात करने आते हैं और उसे खाना खाने के लिए अपने घर बुलाते हैं, पर हान कहते हैं वो अपने नेशनल ओलंपियाड की तैयारी में बिजी है। हान को भी बुरा लग रहा था कि उसने अंकल को उस रात बहुत कुछ सुना दिया था। तो मिस्टर लू उसे अच्छे से पढ़ाई करने के लिए कहते हैं। अगले दिन सीचन और गो गो का बास्केटबॉल ट्राई आउट था, जिसमें दोनों काफी अच्छा करते हैं। तो शाम को लूमिया उनसे मिलने आती है, जहाँ सीचन उसका साइंस और आर्ट्स लेने का कंफ्यूजन दूर करता है, उसे ये बताकर कि जो तुम्हें पसंद है और जो तुम्हारा दिल चाहे तुम उसी को चूज करना।
पर लूमिया अभी भी हान के बारे में सोचकर अपसेट थी। अब लूमिया को इतना परेशान सीचन से देखा नहीं जाता, इसलिए उसे बता ही देता है कि उस रात हान ही तुम्हें हॉस्पिटल लेकर आ रहा था, लेकिन हॉस्पिटल के थोड़ी दूर वो तुम्हें कैरी नहीं कर पाने की वजह से गिर गया था। तब मैं वहाँ से तुम्हें लेकर आया था। जिसके बाद वो लड़खड़ाते हुए ही हॉस्पिटल आया था, जहाँ उसे तुम्हारी बहुत ज्यादा फिक्र थी, लेकिन उसने ये बात मुझे तुम्हें बताने के लिए मना किया था। लूमिया रीजन पूछती है, सीचन कहता है मुझे नहीं पता, पर मैंने रास्ते में उसे तुम्हारे डैड के साथ देखा था, वो दोनों सिंपली बात तो नहीं कर रहे थे। इससे लूमिया समझ जाती है कि उसके कार एक्सीडेंट की वजह से ये सब हुआ। सीचन को उसके एक्सीडेंट के बारे में पता नहीं था, तो लूमिया उसे सब कुछ स्टार्टिंग से बताती है। फिर वो ये भी समझ जाती है किसी वजह से ना ही डैड ने उसे बताया, ना ही हान ने उसे कुछ बताया। लूमिया कहती कि शायद हान कभी मेरे डैड को माफ नहीं कर सकता, इसलिए शायद वो मुझसे दोस्ती नहीं रखना चाहता, क्योंकि मैंने ही उसे बचपन से अपना भाई और दोस्त बनने के लिए कहा था, लेकिन मैंने तो उसे कभी पूछा ही नहीं कि वो मुझसे दोस्ती करना चाहता है या नहीं, इसलिए शायद अब मुझे हान को और ज्यादा फोर्स नहीं करना चाहिए। सीचन उसे समझाने लगता है कि ऐसी बात नहीं है, तुम्हें ऐसा नहीं सोचना चाहिए। अगले दिन स्कूल में तो हान लूमिया की हेल्प करने की प्रैक्टिस करने लगता है। एक जगह पर बैठकर वो उसे समझाने लगता है कि उसे साइंस लेना चाहिए या फिर आर्ट्स। अब उसने देखा नहीं था कि पीछे शुए बैठा हुआ था, वहीं वो सामने कहे जा रहा था कि मार्क्स और उसके परफॉर्मेंस के हिसाब से उसे आर्ट्स लेना चाहिए, इसमें मैं तुम्हारी मदद करूंगा, अगर तुम साइंस भी लेना चाहती हो तो उसमें भी मैं तुम्हारी हेल्प कर दूंगा। तो पीछे से शुए कहता है कि तू ये सब अकेले क्यों बड़बड़ा रहा है, अगर तुझे उसे बताना ही है तो जाकर बता दे। हान उठकर जाने ही लगा था कि तभी लूमिया भी शाओजी के साथ इधर ही आ रही थी, इसलिए हान शुए के सामने बैठ जाता है। लूमिया बताती है कि उसने डिसाइड कर लिया है कि उसे आर्ट्स लेना है क्योंकि वो सारी सब्जेक्ट उसकी स्ट्रॉन्ग है। शाओजी पूछती है क्या हान ने तुम्हारी मदद की स्ट्रीम चूज करने में? लूमिया कहती है नहीं, मुझे हमेशा उस पर डिपेंड तो नहीं रहना चाहिए, इसीलिए मैं आपसे अपने लिए सारे डिसीजंस खुद लूंगी। जो सुनकर शुए कहता है कि उसने तो पहले ही चूज कर लिया, तो अब तुम्हारी इतनी सारी प्रैक्टिस तो वेस्ट चली गई, जिससे हान सोच में होता है। और यहीं पे पार्ट नाइन का एंड होता है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए हो तो do subscribe and hit the bell icon. जल्दी ही मिलते हैं अगले पार्ट में, तब तक के लिए take care and bye bye.